के इस यूट्यूब चैनल पे। और आज हमारा है ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ फरवरी और आज हम लोग करेंगे सिक्स्थ रिवीजन अपने जो भी हमारा प्लान चल रहा है allahabad high court A R O R O के लिए और जो आगामी U P P S C R O A R O exam आने वाला है उसके लिए। तो अगर आप ये प्लान फॉलो कर रहे हैं आराम से तो आप जो है अपना सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं टाइम रहते हुए, और बाद में जब एग्जाम का नोटिफिकेशन आएगा तो आप काफ़ी कुछ चीज़ें कंप्लीट कर चुके होंगे। जैसे कि आप प्लान में देख सकते हैं हिस्ट्री ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गया है, बस दो तीन लेक्चर्स और हैं, और हमारा जो है करंट अफेयर्स कंप्लीट हो गया है, इंग्लिश का काफ़ी पोर्शन हमने कर लिया, वोकैबुलरी हम कंटिन्यूसली लगा रहे हैं, और जो है घटना चक्र से हमने काफ़ी सारे क्वेश्चन सॉल्व करें हैं और हम लोग कंटिन्यूसली टाइपिंग कर रहे हैं। तो अगर आप इलाहाबाद हाई कोर्ट के लिए कर रहे हैं तो टाइपिंग कर सकते हैं, अगर आप uppsc के लिए कर रहे हैं, ro/aro के लिए कर रहे हैं तो आप टाइपिंग छोड़ भी सकते हैं, और बाकी सारी चीज़ें जो है हम कंटिन्यूसली कर ही रहे हैं। तो अगर ये ग्रुप मैंने जो ये प्लान बनाया है ये वास्तविक में इसलिए बनाया क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम होती है, पढ़ाई नहीं होती उनसे, है ना, वो कंटिन्यूटी नहीं रख पाते पढ़ाई में। तो अगर आप ये प्लान फॉलो करेंगे तो आप कंटिन्यूटी कर सकते हैं, है ना, अपने। और जो होता है ना, कभी-कभी कुछ लोग आ जाते हैं घर में या आपका कहीं प्लान बन जाता है तो पढ़ाई वहीं पे कट जाती है, तो उस सबसे भी बच सकते हैं क्योंकि आपको पता होगा कि मुझे आज ये चीज़ कंप्लीट करनी है, वरना जो है अगले दिन जो है वीडियो अपलोड हो जाएगा और फिर आपको पीछे रह जाएंगे। तो एक तरह का एक आपको पुश मिलेगा, एक आपका फ्लो बनेगा कि आप पढ़ाई करें, ठीक है। तो आप इस प्लान को फॉलो कर सकते हैं। जो भी आपने अगर वीडियो नहीं देखे, जैसे मध्यकालीन यहाँ पे मैं ख़त्म कर चुका हूँ, यहाँ पे जो है हमने अपना एंशिएंट यानी कि प्राचीन भारत भी खत्म कर लिया, तो आप ये जाके प्लेलिस्ट में देख सकते हैं, ठीक है। बाकी सारी चीज़ें जो है हम अपने एंड पे कर रहे हैं और इनके मैं टेस्ट ले रहा हूँ कंटिन्यूसली फ्री में, तो आप जो है ग्रुप में हमारे ज्वाइन कर सकते हैं, फ्री ग्रुप है, नीचे आपको डिस्क्रिप्शन लिंक मिल जाएगा, ओके। फिर जो है यहाँ पे इंग्लिश के बारे में जो है आप जो भी हमने कंप्लीट करना था वो हमने आज मैं आपको बताऊंगा, और बाकी कंप्यूटर में हमें क्या-क्या करना है वो मैं आपको बता देता हूँ अभी। तो आइए सबसे पहले देख लेते हैं इंग्लिश में जो है आपको प्रैक्टिस करने क्वेश्चन क्विज में जो मैंने डाल रखे हैं, आप ज़्यादा से ज़्यादा उन्हें कर सकते हैं या आप अपनी किताब से भी कर सकते हैं, जो भी आपके टारगेट रहे हैं, जो पिछले हमने कंप्लीट किया था, जैसे कि antonym, synonyms, one word substitution, idiom and phrases, और या फिर आप हमारे क्विज भी लगा सकते हैं, उसमें मैंने सारी चीज़ें कवर करी हुई हैं और डेली न्यूज़पेपर के भी क्वेश्चन हैं तो वहाँ से कर सकते हैं। दूसरी चीज़ आज आप करिए एडजेक्टिव, वर्ब और टेंसेस। कल हम करेंगे इसके ऊपर का पोर्शन यानी कि नाउन, प्रोनाउन और आर्टिकल, तो ठीक है, आज आप इसे कंप्लीट कर लीजिए। उसके बाद कंप्यूटर में जो है आप ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस लगाइए क्योंकि हम इसको ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। इनपुट आउटपुट के बारे में जो भी डिवाइसेस होती हैं अलग अलग, ठीक है, थोड़ा ध्यान से पढ़िए, पहले कौन सी आई, आखिरी में कौन सी आई, कि सबसे तेज़ कौन सी है, इंपैक्ट कौन करता है, ये सारी चीज़ें थोड़ा सा आपको एक पता होना चाहिए, आइडिया होना चाहिए हल्का सा, ठीक है। फिर अलग अलग जनरेशन जो थे, अलग अलग काल थे कंप्यूटर्स के ना, पहले कंप्यूटर किस तरह के आते थे, उसमें कौन सी टेक्नोलॉजी यूज़ होती थी, फिर कौन से कंप्यूटर आते थे, उसमें कौन सी टेक्नोलॉजी यूज़ होती थी, इस तरीके से टेक्नोलॉजी चेंज होती गई। तो कंप्यूटर के बारे में आप पढ़ सकते हैं। और इंट्रोडक्शन ऑफ कंप्यूटर, कंप्यूटर के कौन कौन से भाग होते हैं, अंग होते हैं, उनके बारे में आप पढ़ सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें होंगी कंप्यूटर के क्वेश्चंस के बारे में। जीएस में जो है मध्यकालीन भारत को आज हम रिवाइज करेंगे और कल जो है हम लोग करेंगे अपना आधुनिक भारत का रिवीजन जो कि है यहाँ तक, ठीक है, उन्नीस सौ उन्नीस तक, तो उसको जो है हम लोग कल करते हैं।
और इसी तरीके से जो है ये आज हमारा हो जाएगा कंप्लीट। तो आखिरी में एक कोटेशन है, वो है all we have is now, that is कि हम लोग हमेशा सोचते हैं कि हम लोग बाद में कर लेंगे, परंतु बाद में हमारे पास कभी समय नहीं होता। जब एग्जाम आता है तो आपकी तैयारी होनी चाहिए पूरी। तो ज-, अगर आप इसको कहेंगे कि हाँ मुझे जो भी करना है वो अभी करना है और अभी मेरे पास समय है, तो आप बहुत अच्छी तैयारी कर सकते हैं। तो जो है एक और चीज़ है कि, आ, वीडियो के अंत में मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि एक हमारा Full Test Series चल रही है। अगर आप बहुत अच्छे से तैयारी करना चाहते हैं और देखना चाहते हैं क्या-क्या गलतियाँ हैं, क्या-क्या मेरी कमियाँ हैं, और आप बाकी बच्चों से कम्पीट करके अपना एक स्कोर जानना चाहते हैं, या फिर आप देखना चाहते हैं एग्जाम का किस तरह का पैटर्न है, वो फील देखना चाहते हैं, वो समझना चाहते हैं एग्जाम को और अच्छे से, तो आप ये हमारा इलाहाबाद हाई कोर्ट का जो एग्जाम का मैंने टेस्ट सीरीज़ हमने लॉन्च करी है, इसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। अभी तक दो एग्जाम इसमें, आज जो है मध्यकालीन इतिहास का एग्जाम हो जाएगा और एक पहले हो चुका है, तो यानी कि इसके भी आपको जो है पेपर्स मिल जाएंगे और आप उनको भी लगा सकते हैं। इलेक्ट्रॉनिक फॉर्मेट में भी एग्जाम होगा और जो है आपको पीडीएफ भी मिलेगा। दूसरी चीज़ क्या है, इसमें इंग्लिश के क्वेश्चंस भी इंक्लूडेड हैं। ये मैं आपको बता दूं, यहाँ पे लिखा नहीं है पर इंग्लिश के क्वेश्चन इसमें इंक्लूडेड हैं, ठीक है। तो अगर जो है आपको ये मेरा Pryaas अच्छा लगा हो तो आप लोग प्लीज़ कमेंट करिएगा, लाइक करिएगा, मुझे बताइएगा। और इसी तरीके से वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद।